आप सभी को मेरा प्रणाम, Herbal Remedies in Nature's Treasure में आपका स्वागत है मित्रो आज कफ और पित्त के निवारन के लिए महानोस दिये पौधा जो आपके सामने है, इसको पित्त पापडा कहा जाता है Indian Poppy या Fumiria Indica या Indian Fumitree इसको कहते हैं और यह Pepevresy Family का है, आप इसके कितने सुन्दर flowers देख पा रहे होंगे पिंकिस कलर के जो इसके flowers है, Petrolated Collin इसके leaves होते हैं इसके अंदर विबिन परकार के Alkaloid Glycoside, Steroidal Flavonide Compound आधे पाए जाते हैं प्रोटोपाइन नाम का मुख्य रूप से एक Alkaloid पाए जाता है, इसके अलावा इसमें नार्सिमीन, Tetrahydrofumarate, Methylfumarate, Bicuculin और इसके अंदर Fumariline, Tetrahydrocortisone, Tetrahydrocortisone, Estoride का काम करता है, यह Natural Estoride भी इसके अंदर पाए जाता है इसका जो मुख्य कारिय है, वो है लिवर के माध्यम से अपना कारिय करता है, लिवर रेमीडेशन में विशेश इसका योगदान होता है जीन से जीन अगर ज्वर हो, तो धनिये के साथ क्वात बना कर इसका पिलाना चाहिए और अगर मलेरिया का भी बुखार हो, तो भी वो ठीक हो जाता है, इसका क्वात बना कर देने से इसके अलावा यह Smooth Muscle Relaxant है, अगर कभी पेट में खिचाओ हो जाए, या फिर सरीर के किसी अंग में खिचाओ पैदा हो रहा हो मास पेशियों की किचने से तो इसको आप सिवन कर सकते हैं, पूरी तरह से यह Safe है, कई बार क्या होता है कि लंबे समय से पैरसीटामोल या TB की जो दवाई होती है, रिफाम पिसीन, उसके खाने से कई बार हिपेटो टॉक्सिसिटी हो जाती है, लिवर की टॉक्सिसिटी हो जाती है, उसके निराकरन के ठीक कर देता है, साथ ही साथ आप इसका 10-15 ml सुर्स भी पीते रहें, तो हीलिंग बड़ी फास्ट होती है, इसके अलावा अगर वोमेटिंग की समश्या हो, तो इसके जूस में सहद मिला कर पीना चाहिए, मुख्य रूप से क्या होता है कि पित्त जनित जो वोमेटिंग हो परवाल एक समश्या होती है, आँखों के जो बाल हैं आई-लिड्स के आँखों के अंदर जाते हैं, और रेडिस ने आँखों में हो जाती है, और जिसके लिए कई बार सरजरी भी घरानी पड़ती है, इससे निरा करने के लिए आप एक बार बालों को निकाल दीजे, उसके के लिए आप इसके इस्तमाल कर सकते हैं, बहुत ही सेफ है, यह कफ और पित दोनों की समन के लिए इस्तमाल किया जाता है, लेकिन ध्यान ये रखना है, अगर वात की समश्या है, जादा मात्रा में देने से वात को ये बढ़ा भी देता है, और अगर सिर का सूल हो रहा हो, तो इसके रस में गाय का घी मिलाकर सरकी मालेश करने चाहिए, सिर सूल भी आसानी से इसके लगाने मातर से ठीक हो जाता है, खुजली के समस्या हो, तो इसका डिकोक्शन भनाकर स्नान करना चाहिए, किसी भी परकार की खुजली के समस्या हो, आसानी से ठीक हो जाती है, अर् प्रसार प्रसार होता रहे आप सभी का धन्यवाद फिर में लेंगे नए प्रांट के साथ प्रणाम